आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बारे में। तो अगर हम बात करें माइक्रोस्कोप की तो माइक्रोस्कोप दो वर्ड से निकला है। माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल और स्कोप का मतलब होता है टू लुक, यानी ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसकी मदद से हम बहुत छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स को देख सकते हैं, यानी ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो हमें आम आंख से नज़र नहीं आते। तो उस ऑब्जेक्ट को देखने के लिए या उन ऑब्जेक्ट्स को ऑब्जर्व करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल होता है उसको कहते हैं माइक्रोस्कोप। तो माइक्रोस्कोप्स डिफरेंट टाइप्स की होती हैं। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप कौन सी माइक्रोस्कोप होती है? ऐसी माइक्रोस्कोप जो कि बीम ऑफ एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन्स को इस्तेमाल करती है। एक्सेलरेटेड का क्या मतलब होता है? जो मूव कर रहे होते हैं। और ये इलेक्ट्रॉन्स जो इस्तेमाल किए जाते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में, ये क्या होते हैं? ये सोर्स ऑफ एल्यूमिनेशन होते हैं, यानी जिस चीज़ को, जिस ऑब्जेक्ट को हमने देखना होता है उसको रोशन करने के लिए हम इलेक्ट्रॉन्स इस्तेमाल करते हैं। और कौन से इलेक्ट्रॉन्स इस्तेमाल करते हैं? एक्सेलरेटेड यानी मूविंग इलेक्ट्रॉन्स इस्तेमाल करते हैं। तो जब ये इलेक्ट्रॉन का जो बीम होता है, यानी जो इलेक्ट्रॉन्स की स्ट्रीम सी होती है, तो वो जब ऑब्जेक्ट के ऊपर पड़ती है तो वो ऑब्जेक्ट एल्यूमिनेट हो जाता है, यानी रोशन हो जाता है। तो उसको जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से देखते हैं तो वो चीज़, वो ऑब्जेक्ट जो है वो क्लियर हो जाता है। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से पहले लाइट माइक्रोस्कोप डिज़ाइन हुआ था जो छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है वो लाइट माइक्रोस्कोप के मुकाबले में बहुत ज़्यादा छोटी चीज़ों को विजिबल बनाता है, यानी इसकी मदद से हम बहुत ज़्यादा छोटी चीज़ों को देख सकते हैं। तो किन किन तरह की चीज़ों को हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से देखते हैं, तो उनमें शामिल हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यानी बैक्टीरिया, अमीबा वगैरह, सेल्स, लार्ज मॉलिक्यूल्स, मेटल्स यानी धातें और क्रिस्टल्स वगैरह शामिल हैं। तो इन चीज़ों को हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखते हैं। तो अगर हमने मेटल की धात की सरफेस को देखना हो, क्रिस्टल को देखना हो या मॉलिक्यूल्स को देखना हो और सेल्स को देखना हो, तो ये बहुत छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं। तो ये लाइट माइक्रोस्कोप की मदद से क्लियर नज़र नहीं आते, नज़र तो आ जाते हैं लेकिन उनके अंदर जो ख़ास जो बहुत डिटेल्ड स्ट्रक्चर होता है वो नज़र नहीं आता। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से ये चीज़ें बहुत क्लियर हो जाती हैं, यानी जो इमेज बनता है वो बहुत हाई रेजोल्यूशन इमेज होता है। तो रेजोल्यूशन और मैग्निफिकेशन वगैरह को हम अपनी पिछली वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिज़ाइन क्यों हुआ था, यानी कि डिस्कवर कैसे हुआ था? तो जब सेल्स यानी जो खुलिया होता है, जो जिस्म की बुनियादी इकाई होता है, जो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, तो जब सेल्स डिस्कवर हुए तो सेल्स को देखने के लिए और सेल्स के अंदर जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिन्हें हम ऑर्गेनेलिज कहते हैं, तो उनको देखने के लिए जो सिंपल माइक्रोस्कोप्स थी वो काफ़ी नहीं थी, यानी उनसे नज़र नहीं आता था। तो फिर साइंटिस्ट्स ने ज़्यादा से ज़्यादा वर्कआउट किया कि माइक्रोस्कोप को कैसे जो है वो ज़्यादा फाइन बनाया जाए कि जिसकी मदद से सेल और सेल के अंदर जो ऑर्गेनेलीज होती हैं और इसके अलावा बहुत छोटे छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको देखा जा सके। तो उसके नतीजे में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिज़ाइन हुआ था। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप हमें देखने में इस तरह की नज़र आती है, यानी इस तरह का स्ट्रक्चर है। और अगर हम देखें तो ये एक काफ़ी बड़ा सेटअप है जिसमें कि मुख्तलिफ़ किस्म के लेंसेज इस्तेमाल होते हैं, मुख्तलिफ़ ट्यूब्स इस्तेमाल होती हैं। तो इस तरह की शक्ल में हमें इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप नज़र आता है। जबकि जो सिंपल माइक्रोस्कोप्स होते हैं जैसे लाइट माइक्रोस्कोप वगैरह, तो वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के मुकाबले में छोटे भी होते हैं और सिंपल होते हैं। और अगर हम मैग्निफिकेशन की बात करें कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो कितने इनलार्ज हो सकते हैं, यानी वो कितने बड़े हो सकते हैं, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की जो मैग्निफिकेशन पावर है वो है ऑलमोस्ट 10 मिलियंस, यानी इतनी ज़्यादा इसकी मैग्निफिकेशन पावर है कि जो ऑब्जेक्ट है वो अपने से 10 मिलियन गुना यानी 10 मिलियन टाइम्स बड़ा नजर आ सकता है। और अगर हम बात करें रेजोल्यूशन की, तो रेजोल्यूशन पावर क्या है, तो ऑलमोस्ट 0.05 नैनोमीटर्स इसकी रेजोल्यूशन पावर है, यानी इतने छोटे साइज का जो ऑब्जेक्ट है वो भी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से नजर आ सकता है। तो अगर हम बात करें नैनोमीटर की, तो नैनोमीटर मीटर से बहुत छोटा होता है, यानी नैनोमीटर मीटर का बिलियंथ पार्ट होता है, यानी इतना ज़्यादा छोटा पार्ट होता है। तो बहुत छोटे छोटे जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो आम माइक्रोस्कोप से नज़र नहीं आते, वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से नज़र आते हैं। अब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की फर्दर दो टाइप्स होती हैं, एक को कहते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और एक होती है स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो दोनों तरह की जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स होती हैं इनमें थोड़े थोड़े डिफरेंसेस होते हैं। तो इन डिफरेंसेस की वजह से ये कुछ मुख्तलिफ़ किस्म के ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो अगर हम बात करें ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, तो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जिसको टीईएम भी कहते हैं, तो इसको किस चीज़, किन स्पेसिमेंस या ऑब्जेक्ट्स को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो उसमें शामिल हैं टिश्यूज़ के सेक्शंस। टिश्यू क्या होता है? सेल्स की कलेक्शन या ग्रुप ऑफ सेल्स। तो टिश्यूज़ के छोटे छोटे सेक्शंस और मॉलिक्यूल्स वगैरह को देखने के लिए, यानी डिटेल्ड स्ट्रक्चर्स को देखने के लिए ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप इस्तेमाल होती है। और अगर हम बात करें स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, इनलार्ज करती है, यानी स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो है वो उसमें डिफरेंस क्या है कि ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो है वो मॉलिक्यूल्स और टिश्यू के सेक्शंस को व्यू करने के लिए इस्तेमाल होती है, जबकि scanning electron microscope solid object की सरफेसेस को बहुत क्लियर से दिखाती है, यानी शो करती है। और अगर हम इन दोनों इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की जो टाइप्स हैं इनकी वर्किंग को देखें तो हम एक और इमेज को देखते हैं या एक और डायग्राम की मदद से समझ लेते हैं कि किस तरह माइक्रोस्कोप की ये जो दोनों टाइप्स हैं, यानी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की ये जो दोनों टाइप्स हैं वो किस तरह वर्क करती हैं। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमें बेसिकली दोनों तरह की जो माइक्रोस्कोप्स हैं उनके बेसिक पार्ट्स एक हैं, एक जैसे हैं, लेकिन थोड़े-थोड़े डिफरेंसेस के साथ ये डिफरेंट किस्म के ऑब्जेक्ट्स को ऑब्जर्व करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो यहाँ पे ये, ये जो सबसे पहला सोर्स है ये क्या है, इलेक्ट्रॉन सोर्स है। तो इलेक्ट्रॉन्स क्या हैं, एटम के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं जो नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं। तो मूविंग इलेक्ट्रॉन्स को इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में। तो यहाँ पे ये क्या है, इलेक्ट्रॉन का सोर्स, यानी यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स मूव आउट करेंगे, यहाँ से निकलेंगे, यहाँ पे किस चीज पे पड़ेंगे, लेंस के ऊपर। और यहाँ पे इस लेंस का क्या नाम है, कंडेंसर लेंस। तो ये क्या करेगा, ये लेंस ये बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को एक पॉइंट पे इकट्ठा कर लेगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें क्या नजर आ रहा है, स्पेसिमेन, यानी टिश्यू का सेक्शन जिसको हमने ऑब्जर्व करना है। यहाँ पे ये क्या है, ये है ऑब्जेक्टिव लेंस। और ऑब्जेक्टिव लेंस का क्या काम है, ऑब्जेक्टिव लेंस इस जो स्पेसिमेन है वहां से जो लाइट की रेज होंगी उसको क्या करेगा, इकट्ठा करेगा, यानी उसको एक पॉइंट पे फोकस करेगा। इसके बाद अगर हम देखें तो ये क्या है, ये आई पीस लेंस है। आई पीस लेंस वो वाला लेंस होता है जिसकी मदद से हम किसी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, यानी हम अपने आंख, अपनी आंख को इस लेंस के करीब लेके आते हैं और यहाँ से हमें वो ऑब्जेक्ट जिसको हमने ऑब्जर्व करना होता है वो नजर आता है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो ये स्क्रीन है और स्क्रीन पे हमें टिश्यू का सेक्शन इस तरह का नजर आ रहा है। फ्लोरेसेंट का मतलब होता है चमकदार या रोशन। तो स्क्रीन पे हमें वो जो इमेज है वो इस तरह का नजर आएगा। और ये कौन सा माइक्रोस्कोप था, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। अब हम बात करते हैं स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी की। तो यहाँ पे भी बेसिक पार्ट्स जो हैं वो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वाले हैं, कुछ थोड़े-थोड़े डिफरेंसेस हैं।
तो यहाँ पे ये क्या है, ये इलेक्ट्रॉन्स का सोर्स है। ये क्या है, यहाँ पे स्कैनिंग कॉइल है। ये जो हमें कॉइल इस तरह की, इस तरह का स्ट्रक्चर नजर आ रहा है, ये क्या है, ये स्कैनिंग कॉइल है। और यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट रखा होगा और ये क्या है, ये कंडेंसर लेंस है। और ये क्या है, ये सरफेस दिखाई गई है, यानी जिस स्पेसिमेन की, जिस सॉलिड ऑब्जेक्ट की सरफेस हमने ऑब्जर्व करनी है वो यहाँ पे है। और जैसे यहाँ पे आई पीस लेंस है, यहाँ पे क्या है, डिटेक्टर है। तो वो डिटेक्टर जो है वो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन बीम जो है वो स्ट्राइक कर रहे हैं, तो ये डिटेक्टर जो है ये डिटेक्ट करेगा इन रेज को, और एक मॉनिटर की जो स्क्रीन होगी वहां पे हमें इमेज इस तरह का नजर आएगा। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की ये जो दोनों टाइप्स हैं, ये बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो हमें आम माइक्रोस्कोप से नज़र नहीं आ सकते, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की मदद से वो क्या हो जाते हैं, वो विजिबल हो जाते हैं। तो आज हमने पढ़ा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के बारे में। आज हम पढ़ेंगे लाइट माइक्रोस्कोप के बारे में। तो अगर हम बात करें माइक्रोस्कोप की, तो माइक्रो का मतलब होता है छोटा यानी स्मॉल, और स्कोप का मतलब होता है, और स्कोप का मतलब होता है टू लुक, यानी माइक्रोस्कोप एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, एक ऐसा आला है जिसकी मदद से बहुत छोटी-छोटी चीज़ों को देख सकते हैं। और लाइट माइक्रोस्कोप कौन सा माइक्रोस्कोप होता है? लाइट माइक्रोस्कोप ऐसा माइक्रोस्कोप होता है जिसमें हम छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स को देखते हैं विजिबल लाइट और मैग्नीफाइंग ग्लास की मदद से, यानी लाइट माइक्रोस्कोप में लाइट इस्तेमाल होती है ताकि छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स को देखा जा सके। और माइक्रोस्कोप को अगर हम नॉर्मली डिफाइन करें तो माइक्रोस्कोप की मदद से ऐसे ऑब्जेक्ट्स को देखा जाता है जो कि हमें नेकेड आई से नज़र नहीं आते, यानी जिन्हें हम आम आंख से नहीं देख सकते। तो उसको देखने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करते हैं उसको कहते हैं माइक्रोस्कोप। और लाइट माइक्रोस्कोप में हम इस्तेमाल करते हैं लाइट। तो आज की वीडियो में हम लाइट माइक्रोस्कोप के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन माइक्रोस्कोप के डिफरेंट पार्ट्स को समझने से पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को देख लेते हैं जो कि हम माइक्रोस्कोपी में इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वर्ड मैग्निफिकेशन की। तो मैग्निफिकेशन क्या है? मैग्निफिकेशन कहते हैं ability to enlarge the apparent size of an image, यानी जिस इमेज को हमने ऑब्जर्व करना होता है तो उसकी मैग्निफिकेशन पावर या मैग्निफिकेशन क्या होगा कि वो जो इमेज है वो इनलार्ज हुआ है, यानी साइज में बड़ा हुआ है। तो इस साइज में बड़ा होने के लिए जो हम इंस्ट्रूमेंट चूज करते हैं तो हम कहते हैं कि ये उसकी मैग्निफिकेशन पावर है, यानी किसी भी इंस्ट्रूमेंट की एबिलिटी कि वो किसी इमेज के साइज को कितना बड़ा कर सकता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम देख रहे हैं इस इमेज में, तो यहाँ पे हमें एक लेंस का टुकड़ा नजर आ रहा है, यानी एक इंस्ट्रूमेंट है जो क्या कर रहा है, जो किसी इमेज को साइज में बड़ा करके दिखा रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमें वर्ड्स नॉर्मली छोटे नज़र आ रहे हैं, लेकिन अगर हम इस इंस्ट्रूमेंट की मदद से देखें तो ये वर्ड्स क्या हो गए हैं, मैग्नीफाई हो गए हैं, यानी साइज में बड़े हो गए हैं। तो मैग्निफिकेशन क्या होगी, जब किसी इमेज का साइज जो अपेरेंट साइज जो हमें देखने में नज़र आता है वो जब इनलार्ज हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, तो हम कहेंगे कि उस चीज़ की मैग्निफिकेशन इतनी है, यानी कुछ मेजरमेंट्स होंगी जो हमें बताएंगी कि किसी चीज़ की मैग्निफिकेशन, सॉरी यानी किसी इंस्ट्रूमेंट की मैग्निफिकेशन पावर क्या है। अब हम एक और टर्म की बात करते हैं जिसे कहते हैं रिजॉल्विंग पावर। तो रिजॉल्विंग पावर का क्या मतलब है, जब कोई इंस्ट्रूमेंट जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं यानी कैमराज या माइक्रोस्कोप वगैरह, तो जब इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं वो दो ऑब्जेक्ट्स के इमेज को अलग करने की कैपेसिटी रखते हैं, यानी उनमें एबिलिटी होती है कि वो दो ऑब्जेक्ट्स के इमेज को अलग-अलग करें, और कौन से ऑब्जेक्ट्स जो बिल्कुल एक दूसरे के नज़दीक नज़दीक लोकेटेड हों, यानी नज़दीक नज़दीक वाक़ हों, तो इसको कहते हैं कि ये उस इंस्ट्रूमेंट की क्या है, रिजॉल्विंग पावर। तो मैग्निफिकेशन या मैग्निफिकेशन पावर और रिजॉल्विंग पावर में डिफरेंस है। तो मैग्निफिकेशन में इमेज बड़ा तो हो जाएगा, यानी साइज में वो बड़ा तो हो जाएगा, लेकिन अगर उस इमेज में मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं तो ज़रूरी नहीं कि मैग्निफिकेशन से वो चीज़ें अलग हो जाएं। जबकि रिजॉल्विंग पावर में क्या होगा, यानी रिजॉल्विंग पावर किसी इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है, उस चीज़ का मतलब कि जो दो ऑब्जेक्ट्स यानी जो क्लोजली रिलेटेड, अगर फॉर एग्जांपल एक ये इमेज है, एक ये इमेज है, या एक ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, तो रिजॉल्विंग पावर का मतलब होगा कि वो इंस्ट्रूमेंट इन दो चीज़ों को अलग-अलग शो कर सकता है। तो रिजॉल्विंग पावर को भी हम एक डायग्राम की मदद से देख लेते हैं। अब हम इस इमेज में देखते हैं कि रिजॉल्विंग पावर का मतलब क्या होता है। तो जैसे यहाँ पे ये क्या है, ये एक इमेज है। तो अब इस पॉइंट पे हमें ये सिर्फ एक ऑब्जेक्ट नजर आ रहा है, यानी ये सिर्फ एक चीज नजर आ रही है, जबकि जिस इंस्ट्रूमेंट की रिजॉल्विंग पावर हाई होगी यानी ज्यादा होगी तो वो इस इमेज को क्लियरली दिखाएगा। तो जब क्लियर नजर आएगी तो क्लियर नजर आने पे हमें ये पता चला कि ये एक चीज नहीं थी बल्कि ये दो चीजें थी। तो रिजॉल्विंग पावर का क्या मतलब है कि जो दो चीजें क्लोजली लोकेटेड होती हैं, एक दूसरे के पास पास होती हैं, तो रेजोल्यूशन से वो चीज़ें अलग अलग नज़र आती हैं। तो जितनी किसी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की रेजोल्यूशन पावर ज़्यादा होगी, उतनी क्लियर हमें वो चीज़ें नज़र आएंगी, यानी वो इमेज अलग अलग नज़र आएंगे। अब हम बात करते हैं एक और टर्म की जो कि है लेंस। तो लेंस क्या है? लेंस होता है पीस ऑफ ग्लास जो कि इमेज को देखने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि अगर हम इस इमेज में देखें तो हमें यहाँ पे ये क्या नज़र आ रहा है? ग्लास का एक टुकड़ा नज़र आ रहा है। तो ये क्या है? ये लेंस है जो कि इमेज को देखने के लिए इस्तेमाल होता है। तो माइक्रोस्कोपी का वर्ड कब इस्तेमाल किया जाता है या किस चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है? माइक्रोस्कोपी का वर्ड रिलेटेड है माइक्रोस्कोप से, यानी वो स्टडी जिसमें हम चीज़ों को व्यू करते हैं या देखते हैं माइक्रोस्कोप की मदद से। और किन चीज़ों को देखते हैं? ऐसी चीज़ों को देखते हैं जिन्हें हम नेकेड आई से यानी आम आंख से नहीं देख सकते, तो उस स्टडी को कहते हैं माइक्रोस्कोपी। तो अब हम बात करते हैं लाइट माइक्रोस्कोप के डिफरेंट पार्ट्स की। तो इस डायग्राम में हम एक लाइट माइक्रोस्कोप देख रहे हैं जिसके क्या हैं, जिसके मुख्तलिफ पार्ट्स हैं। अब हम वन बाय वन करके इन पार्ट्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आई पीस की। तो आई पीस के अंदर लेंस मौजूद होता है और ये वो लेंस होता है जो हमारी यानी ह्यूमन बीइंग्स की आईज के क्लोजेस्ट होता है, यानी आई पीस की मदद से हम चीज़ों को देखते हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ह्यूमन बीइंग्स अपने आई को क्लोज लेके आता है और इस लेंस की मदद से क्या करता है, किसी भी स्पेसिमेन यानी जो ऑब्जेक्ट हमने ऑब्जर्व करना होता है उसको ऑब्जर्व करता है। अब नेक्स्ट पार्ट है आर्म। तो आर्म कौन सा हिस्सा है? आर्म कनेक्ट करता है बॉडी ट्यूब को, यानी ये जो सारा ये वाला पार्ट है इसको कनेक्ट करता है बेस के साथ। अब हम बात करते हैं एक और लेंस की जो है ऑब्जेक्टिव लेंस। तो जैसे कि नाम से जाहिर है कि ऑब्जेक्टिव लेंस किसके करीब होगा? ऑब्जेक्ट के करीब, यानी उस चीज के करीब होगा जिसको हमने क्या करना है, जिसको हमने ऑब्जर्व करना है। और ऑब्जेक्टिव लेंस क्या करता है? कलेक्ट करता है लाइट की रेज को। तो लाइट की रेज कहाँ से आ रही होती हैं? लाइट की रेज आ रही होती हैं उस ऑब्जेक्ट से जिसको हमने ऑब्जर्व करना होता है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की जिसे कहते हैं स्टेज। तो स्टेज कौन सा पार्ट है? ये जो हमें एक ऐसी प्लेट सी नजर आ रही है, तो ये वो पार्ट है जिसके ऊपर ऑब्जेक्ट रखा हुआ होता है। ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेन यानी वो चीज जिसको हमने ऑब्जर्व करना होता है। अब हम बात करते हैं एक और पार्ट की जिसे कहते हैं एल्यूमिनेटर। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये चीज क्या है? एल्यूमिनेटर। तो एल्यूमिनेटर बेसिकली क्या होता है? एल्यूमिनेटर होता है लाइट सोर्स, और ये क्या करता है? ये एल्यूमिनेट करता यानी रोशन करता है ऑब्जेक्ट को इवनली।
यानी हर तरफ से। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से रोशनी जो है वो जाएगी यहाँ पे और यहाँ से होते हुए ये रोशनी पड़ेगी इस ऑब्जेक्ट पे। तो ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट रोशन हो जाएगा और यहाँ से जब हम देखेंगे तो वो चीज़ लेंस की मदद से साइज में बड़ी होके यानी मैग्नीफाई होके हमें यहाँ पे नज़र आएगी। और ये वाला पार्ट जो है इसे कहते हैं बेस। और बेस क्या करती है, बेस माइक्रोस्कोप को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है, यानी माइक्रोस्कोप को स्टेबल रखती है, अपनी जगह पे रखती है। अब अगर हम लाइट माइक्रोस्कोप की रेजोल्यूशन पावर की बात करें तो मैक्सिमम इसकी जो रेजोल्यूशन होती है वो होती है 1500 टाइम्स। ये जो क्रॉस का साइन है ये शो कर रहा है कि 1500 टाइम्स जो है वो लाइट माइक्रोस्कोप की रेजोल्यूशन पावर है, यानी कोई चीज़ अपने साइज से कितने गुना बड़ी होके हमें नजर आएगी। तो लाइट माइक्रोस्कोप की रेजोल्यूशन पावर है 1500 टाइम्स। और लाइट माइक्रोस्कोप की मदद से हम ऑलमोस्ट 200 नैनोमीटर तक के ऑब्जेक्ट्स को देख सकते हैं। तो 200 नैनोमीटर के ऑब्जेक्ट्स बहुत छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो हमें आम आंख से नज़र नहीं आ सकते। तो अगर हम 200 नैनोमीटर को मीटर में देखें तो एक मीटर के अंदर 10 raise to the power 9 nanometers होते हैं, यानी मीटर का भी बिलियंथ पार्ट जो होता है वो नैनोमीटर होता है और हम इतने छोटे ऑब्जेक्ट को लाइट माइक्रोस्कोप की मदद से देख सकते हैं। तो इस तरह के जो माइक्रोस्कोप्स होते हैं वो साइंस लेबोरेटरीज में कॉमनली इस्तेमाल होते हैं। तो अगर हम लाइट माइक्रोस्कोप का रिजल्ट देखें तो हमें ऑब्जेक्ट्स इस तरह के नज़र आते हैं। अब इस ऑब्जेक्ट में क्या है, माइक्रोस्कोप के नीचे वाटर का ड्रॉपलेट रखा यानी एक कतरा रखा, तो उसके अंदर हमें इस तरह का छोटा सा ऑर्गेनिज्म नज़र आ रहा है। तो ये ऑर्गेनिज्म कौन सा ऑर्गेनिज्म है, ये है अमीबा। तो अमीबा हमें आम आंख से नज़र नहीं आता क्योंकि इसका साइज बहुत छोटा है। तो जब लाइट माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं तो हमें अमीबा इस तरह का स्ट्रक्चर नज़र आता है। तो इस तरह से लाइट माइक्रोस्कोप की मदद से हम छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स को देख सकते हैं। तो आज हमने पढ़ा लाइट माइक्रोस्कोप के बारे में।